दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं लाया हूं आपके BSc 3rd Year 5th Semester Botany का Second Paper, जो कि हाल ही में Maharaja Suhel Dev यूनिवर्सिटी आजमगढ़ में संपन्न हुआ है। तो आपको बता दें कि ये जो पेपर था ये रिटन पेपर था, यानी कि इसमें रिटन एग्ज़ाम हुए थे। तो फिफ्थ सेमेस्टर में बहुत सारे यूनिवर्सिटी में रिटन एग्ज़ाम होने वाले हैं या फिर हो रहे हैं, जबकि कुछ यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होने वाले हैं। तो आपके कौन से यूनिवर्सिटी है और आपके यूनिवर्सिटी में किस तरह के पैटर्न है एग्ज़ाम के, फिफ्थ सेमेस्टर में रिटन होगा या फिर ऑब्जेक्टिव होगा, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं उसी प्रकार से आपके लिए वीडियो अपलोड करूंगा। अगर ऑब्जेक्टिव पेपर हो रहा होगा तो मैं ज़रूर पूरी कोशिश करूंगा कि आपके लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रोवाइड कराऊं। तो चलते हैं पेपर की ओर। तो Second Paper का जो टाइटल है वो है molecular biology and bio informatics. तो ये जो पेपर है 2023 दिसंबर में हुआ है, ठीक है, मतलब अभी कुछ दिन पहले कंप्लीट हुआ है। तो चलते हैं पेपर में कौन-कौन से यूनिट है और कौन से यूनिट में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं, पेपर का पैटर्न क्या रहा है, इन सभी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं सबसे पहले सेक्शन ए यानी कि खंड ए की ओर, जो कि है अति लघुत्तरीय प्रश्न यानी कि very short answer type question. तो सेक्शन ए में कुल 10 क्वेश्चन पूछे गए और आपको सभी दसों क्वेश्चन के आंसर देने हैं और मैक्सिमम आपको 50 वर्ड्स में लिखना है। एक जो क्वेश्चन है वो 2 नंबर का है, यानी कि इस सेक्शन से 20 नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है बायोलॉजिकल डेटाबेस यानी कि जैविक डेटाबेस। तो आपको बताना है कि बायोलॉजिकल डेटाबेस क्या होता है। तो आपके जो आंसर है बहुत छोटे में देने हैं, केवल 50 वर्ड में देने हैं, इस बात का ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है ग्रिफिथ एंड एवरी एक्सपेरिमेंट। तो आपने जब पढ़ा होगा कि डीएनए या फिर आरएनए या फिर कह सकते हैं जो न्यूक्लिक एसिड है वह एक जेनेटिक मटेरियल होता है, तो उसके लिए कुछ एक्सपेरिमेंट है। उसी एक्सपेरिमेंट में ग्रिफिथ और एवरी का एक एक्सपेरिमेंट है, उसी से ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो ये क्वेश्चन शॉर्ट में पूछा हुआ है, लेकिन आपको बता दें कि ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस क्वेश्चन को आप तैयार रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है डेटा रिट्रीवियल सिस्टम यानी कि डेटा पुनः प्राप्त प्रणाली क्या है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर जो 4 है वो है फ्लेवर सेवर टोमेटो। तो फ्लेवर सेवर टोमेटो ये आपका जेनेटिक इंजीनियरिंग से जुड़ा हुआ टॉपिक है और ये एक प्रकार का ट्रांसजेनिक प्लांट है। तो आप सभी ने अगर ट्रांसजेनिक ऑर्गेनिज्म पढ़ा होगा या ट्रांसजेनिक प्लांट पढ़ा होगा तो उसमें ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इसके अलावा आप बीटी क्रॉप भी पढ़ लीजिएगा, वो भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है बाई डायरेक्शनल डीएनए रिप्लिकेशन यानी कि डीएनए का जो द्विदिश रिप्लिकेशन है या प्रतिकृति है उसके बारे में बताना है। तो आप सभी ने जब डीएनए रिप्लिकेशन पढ़ा होगा तो उसमें बाई डायरेक्शनल प्रोसेस दिखा होगा, मतलब कि जो डीएनए का रिप्लिकेशन होता है वो दो डायरेक्शन में होता है। एक तरफ जो लीडिंग स्ट्रैंड बनते हैं, एक तरफ लैगिंग स्ट्रैंड बनते हैं, और जो लैगिंग स्ट्रैंड होता है वहाँ पर ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनते हैं, ठीक है ना। तो आपका जो क्वेश्चन है इसी टॉपिक से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है N C B I. N C B I का आपको फुल फॉर्म लिखना है। चलते हैं सेवेंथ क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़। तो ये भी जेनेटिक इंजीनियरिंग से जुड़ा हुआ टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्वेश्चन नंबर एट है लैक ओपेरॉन मॉडल, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और लैक ओपेरॉन मॉडल तो इसमें वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में दिया हुआ है, बट ये लॉन्ग क्वेश्चन भी बनता है, तो लॉन्ग क्वेश्चन के लिए आप इसको ज़रूर तैयार रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है चारगैफ रूल्स, यानी कि चारगैफ का क्या नियम है। तो आपने डीएनए पढ़ा होगा तो डीएनए से ये रिलेटेड टॉपिक है, उसी से पूछा हुआ क्वेश्चन है। और लास्ट जो क्वेश्चन है वेरी शॉर्ट का वो है गोल्डन राइस, यानी कि सुनहरा चावल। तो गोल्डन राइस भी एक ट्रांसजेनिक प्लांट है। तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपके यहाँ पर वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में पूछे गए हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग से। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग का टॉपिक आप अच्छे से तैयार रखिएगा। चलते हैं अब सेक्शन ए के बाद सेक्शन बी की ओर, यानी कि खंड ब की ओर, जिसमें कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इनके जो आंसर आपको देने हैं सिर्फ 200 वर्ड्स में देने हैं। और आपको बता दें कि इसमें आपको केवल फाइव क्वेश्चन ही करना है। कुल लगभग एट क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें से केवल आपको फाइव का आंसर देना है। और एक जो क्वेश्चन होगा आपका सेवन नंबर का है, तो कहने का मतलब कि इस यूनिट से कुल थर्टी फाइव नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो सेक्शन बी से क्वेश्चन नंबर जो सेकंड है वो है what is internet, discuss the future of internet. तो इंटरनेट क्या है और इंटरनेट के भविष्य के बारे में आपको बताना है। तो I hope आप इसके बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं और इसके बारे में लिखना हो तो आप पूरी कॉपी क्या पूरा ग्रंथ लिख सकते हैं। इस समय ये जो दौर चल रहा है तो ये तो मजाक हुआ। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। Give an account of amino acid classification on the basis of nature of their chain structure, यानी कि आपको अमीनो का जो वर्गीकरण करना है उनकी श्रृंखला संरचना के आधार पर करना है। तो आपने जो भी क्लासिफिकेशन का टाइप पढ़ा हो एमिनो एसिड का, लेकिन यहाँ पर आपको उनके चेन स्ट्रक्चर के आधार पर क्लासिफिकेशन बताना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है how does the B D N A differ from Z D N A. तो कहने का मतलब ये है कि आपको बी डी एन ए और जेड डी एन ए में क्या डिफरेंस है उसके बारे में ही केवल बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है what is significance of proteomics research, यानी कि प्रोटियोमिक्स अनुसंधान का क्या महत्व है आपको बताना है। ये कोई खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, बट क्वेश्चन पूछा हुआ है तो आप ज़रूर इसको देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है how the transcription process is different in prokaryotes on and eukaryotes.
यानी कि प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट का जो ट्रांसक्रिप्शन वाला प्रोसेस है ये एक दूसरे से कैसे भिन्न है, यानी कि प्रोकैरियोट्स में कैसा ट्रांसक्रिप्शन होता है और यूकैरियोट्स में कैसा ट्रांसक्रिप्शन होता है, आपको इसके बारे में बताना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, genome of mouse related much similar with the human genome, justify the statement giving suitable facts. यानी कि क्वेश्चन में कह रहा है कि मानव जीनोम एवं चूहे के जीनोम में समानता पाई जाती है, तो अगर समानता पाई जाती है तो इसका कोई एक प्रूफ दीजिए, यानी कि सिद्ध करते हुए आपको इसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर एट है, what is the node represent in phylogenetic tree, यानी कि फाइलोजेनेटिक ट्री में जो नोड है वो क्या है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, what do you understand by molecular phylogeny, यानी कि आणविक फाइलोजेनी से आप क्या समझते हैं। तो ये तो बात हुआ सेक्शन बी का। चलते हैं सेक्शन सी की ओर, यानी कि खंड स की ओर, जिसमें कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो जो सेक्शन सी है इसमें केवल आपको दो ही क्वेश्चन का आंसर देना है और एक क्वेश्चन जो है वो टेन नंबर का है, यानी कि सेक्शन सी से ट्वेंटी नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपके हर एक क्वेश्चन का जो आंसर है वो मैक्सिमम फाइव हंड्रेड वर्ड्स में देने हैं। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है, briefly describe the role of different enzyme involve in DNA replication, also mention their site of action. यानी कि डीएनए प्रतिकृति में भाग लेने वाले जो अलग-अलग प्रकार के एंजाइम हैं उनके बारे में आपको डिटेल से बताना है और साथ ही साथ वो कहाँ पर कार्य करते हैं, यानी कि डीएनए पे कौन सी जगह पर कार्य करते हैं, उनका कार्य क्या है, इन सभी चीज़ को आपको डिस्क्राइब करना है। तो क्वेश्चन अच्छा है, थोड़ा सा हट कर क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो आप ज़रूर इस तरह के क्वेश्चन के लिए आंसर पहले से तैयार कर लीजिएगा। जिनके भी पेपर होने वाले हैं वो ज़रूर इस क्वेश्चन को अलग से नोट कर लें कि कैसे कौन-कौन से एंजाइम पाए जाते हैं, हर एक एंजाइम को अलग लिख लें, उसके फंक्शन, उसका स्ट्रक्चर जो भी है आप उसको लिख लीजिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, add a note on a Indian initiative on tomato gene sequencing, यानी कि टमाटर की जीन सीक्वेंसिंग में भारत की पहल की विवेचना करना है। तो मेरे हिसाब से ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसके लॉन्ग क्वेश्चन नहीं बन सकते, हालांकि इसने दिया हुआ है तो आपको बहुत छोटे में मैं कहूँगा कि अगर ये क्वेश्चन लॉन्ग में आता है तो आप इसको अटेम्प्ट ना करके दूसरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए, ठीक है। और मैं बता दूं कि जब भी आप लॉन्ग क्वेश्चन कोई भी अटेम्प्ट करिए, ऐसा क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए जिसमें कि फिगर ज़रूर हो, ठीक है ना। विदाउट फिगर या विदाउट डायग्राम कभी भी आप लॉन्ग क्वेश्चन को चूज़ मत करिएगा।
इसी में अथवा करके एक क्वेश्चन दे दिया हुआ है, जानता है कि ये क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन लायक नहीं है, इसलिए इसमें अथवा करके दिया हुआ है। क्वेश्चन है explain the sequence analysis in bioinformatics, यानी कि जीव सूचना विज्ञान में सीक्वेंसिंग परीक्षण के बारे में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, what do you understand by jumping gene. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जंपिंग जीन, बहुत इससे क्वेश्चन पूछा भी जाता है। तो आपको बताना है कि जंपिंग जीन होता क्या है। Describe the contribution of Barbara McClintock in the discovery of jumping gene. तो आप सभी ने अगर जंपिंग जीन पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि बारबरा मैक्लिनटॉक ने जंपिंग जीन को खोजा था। आपको यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि जंपिंग जीन की खोज किस चीज़ में की गई थी, यानी कि किस मटेरियल में किया गया था। आप इसका आंसर हमें कमेंट करके बताएंगे। चलते हैं सबसे लास्ट क्वेश्चन की ओर। Write in detail about the role of super computer in biology. जीव विज्ञान में सुपर कंप्यूटर का क्या उपयोग है, इसके बारे में आपको विस्तार से बताना है। तो ये था बॉटनी का Second Paper 5th Semester का, और जिनके एग्ज़ाम होने वाले हैं इनके लिए बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है। प्लीज़ वो ज़रूर इस वीडियो को देखें, और आपने अगर वीडियो देखा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों में अधिक से अधिक इसको शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका बेनिफिट पा सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।